पूर्व केंद्रिय मंत्री जस्वन सिंग जासौल के बेटे मान वेंद्र सिंग का कॉंग्रिस से मोख भंग होता नजर आ रहा है पार्टी में लगतार होती उपेक्षा से आहत मान वेंद्र एक बार फिर अपनी पुरानी पार्टी यानी बीजेपी से नस्दी किया बढ़ा रही है पार्टी में उनकी सम्मान जनक वापसिकी सुगबोगा हट तेज होती जा रही है बताया जा रहा है कि बीजेपी इन दिनों वसंद्रा राजी के धुर विरोधी नेताओं को वापस जोड़कर पार्टी का आधार मजबूत करने में जुटी हुई है हाला कि मानवेंद्र ने इस बारे में चुपे साथ रखी है उनके करीबे लोगों का कहना है कि कुछी दिनों में सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा मानवेंद्र वसंद्रा राजी के धुर विरोधी माने जाते है पिछला विधानसभाद चुनाओ भी उन्होंने वसंद्रा राजी के खलाफ लड़ा था पिछले विधानसभाद चुनाओ से पहले मानवेंद्र ने पच्छ पादर में अपने समर्थकों के साथ बड़ा सम्मेलन कर ये कहते हुए बीजेपी छोड़ दी थी कि कमल का फूल हमारी फूल इसके बाद में कॉंग्रेस में शामिल हो गए विधानसभाद चुनाओ में उन्होंने कॉंग्रेस से तीन टिकेट मांगी थी लेकिन पार्टी ने उनकी पत्नी समेथ किसी समर्थक को टिकेट नहीं दिया बलकि उन्हें वसुंद्रा राजे के सामने बली का बकरा बनाकर चुनाओ में उतार दिया यहीं से मानवेंद्र के मन में आक्रोश पनपना शिरूख हो गया लोकसभा चुनाओ के तुरंद बाद भी पार्टी मानवेंद्र का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाई हाल ही में हुए जिला परिशत और पंचायत समीतियों के चुनाओ में भी उनको तवज्जो तो दूर उनसे पूछा तक नहीं गया इसके बाद कॉंग्रिस में अकेले पड़ चुके मानवेंद्र के सामने और कोई विकल्प नहीं रह गया जस्वन सिंग का राजपूच समाज पर गहरा प्रभाव रहा था अभी भी समाज के लोग मानवेंद्र से उम्मीद लगाए बैठे हैं एक बार सांसाद और एक बार विधायक रह चुके मानवेंद्र का बाण मेर और जैसल मेर समेट जोदपूर और जालोर शेत्र में अच्छी पगड़ है उनके कॉंग्रिस छोड़ने से स्कसीधा लाब बीजेपी को मिलेगा मानवेंद्र कॉंग्रिस में रहकर मारवार में जाट आधारित राजनीती में सहज महसूस नहीं कर पा रहे थे बार मेर के स्थान्ये नेता उनके विरोध में डटे थे स्थान्य नेताओं के विरोध के कारण विधानसभा चुनाओं में उनकी पत्नी चित्रा को टिकेट नहीं मिल पाया मानमेंद्र बीजेपी में सम्मानजनक वापिस की कोशिशी में जुटे हुए हैं लेकिन ये रहा उतनी आसान नहीं है बीजेपी के लिए बाड़ मेर, जेसल मेर या फिर जोदपुर के राजनीती में मानमेंद्र को एगजिस्ट करना अब इतना आसान नहीं रह गया जोदपुर में केंद्रिय जुलशक्तरी मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत एक राजपूत नेता के रूप में अपना पाउँ जमा चुके हैं वहीं बाड़ मेर और जेसल मेर के सांसद रह चुके मानमेंद्र के स्थान पर अब वो केंद्रिय कृषी राज्य मंत्री केलास शौदरी कापिस हो चुके हैं ऐसे में बीजेपी में स्थान्य स्तर पर भी मानमेंद्र को विरोध का सामना करना पड़ सकता है वहीं वसुंदरा राजे के मुख्यमंत्री बनते ही दोनों परिवारों के बीच रिष्टों में कड़वाहट आना शुरू हो गए वसुंदरा राजे ने जस्वन सिंग को तवज्जो देना बंद कर दिया था हालात ऐसे पैदा हो गए कि जस्वन सिंग का फोन तक उठाना बंद कर दिया अस्वी जोत्पूर में एक व्यक्ती ने वसुंदरा का मंदिर बनाने के कोशिश की जस्वन की पतनी शीतल कावर ने देवी देवताओं का अपमान बताया इसके खिलाव केस दर्ज भी किया गया यहां से दोनों परिवारों के बीच आई कड़बा हट सारवजिनिक हो गई और रिष्टों में दूल यहां काफी हद तक बढ़ गई Bureau Report, SPN 9 News